राधा कहने लगी, खाने का समय हो गया है, बच्चों को भूख लगी होगी, आप लोग भी अभी आए होंगे, मैं आप लोगों के लिए खाना बनाती हूँ। कहकर वह खाना बनाने के इंतजाम करने लगी। सत्तो मना करती रही, पर राधा कहाँ मानने वाली थी। अब सत्तो बच्चों को लेकर अपने घर की ओर चल पड़ी। घर पर जाकर किशन को सारी बात बता दी। बोल पड़ी, बच्चे तो ऐसे घुल मिल गए थे उससे जैसे वो उनकी दीदी को बरसों से जानते हो, ये तो घर आने वाले ही नहीं थे। किशन सब समझ रहा था। याद आ गया उसे जब वो मम्मी पापा के साथ गांव आते थे तो चाची भी उन्हें ऐसे ही प्यार करती थी। पापा जब उस आंटी को, लड़का कहने लगा किशन से, मैंने अपना नाम बताया तो आंटी तो हंस पड़ी, बोल पड़ी बहुत सुंदर नाम है। जब मैंने आंटी से कहा कि लोग तो कहते हैं ये भी कोई नाम हुआ, तो आंटी बोल पड़ी मुझे तो अच्छा लगा, बाकी वो ही जाने। इस बात पर मुस्कुरा दिया किशन, पर अपने जज्बातों को काबू नहीं कर पाया। छलक गए उसकी आंखों में भी आंसू और किसी बहाने से कमरे से बाहर आ गया। थोड़ी देर बाद राधा खाना लेकर आ गई। किशन बाहर ही आंगन में मिल गया था। नमस्ते के अलावा एक शब्द भी नहीं कह सकी थी राधा। उसकी आंखों में सब कुछ बयान कर दिया। अब तो वह खाना रखकर अपने घर चली गई। किशन राधा को देखकर सोच में पड़ गया। उम्र से कितनी बड़ी लग रही थी और कहने लगा, लो बच्चे भी आ गए। बोल पड़े, पापा जो आंटी अभी खाना लेकर आई थी कितनी अच्छी हैं वो, हम तो उनके घर जा रहे हैं, आप भी चलो ना पापा। किशन कुछ बोल नहीं पाया और बच्चे भी बिना पापा के उत्तर सुने ऐसे भागे जैसे अब उनके लिए पापा कोई अनजान हो। अब तो घर भी जो साफ सुथरा हो गया और अच्छी तरह व्यवस्थित हो गया था। बच्चे तो बच्चे, उनकी माँ भी राधा का खेतों से लौटकर आने का इंतजार करती। उसके पहुंचते ही पहुंच जाती राधा के पास। राधा को भी उनमें अपनापन सा लगता। इन दो तीन दिनों में वो इतना घुल मिल गई कि अकेलापन क्या होता है पता ही नहीं लगा। किशन गांव के लोगों से मिलता जुलता रहता था। बचपन के ज़्यादा दोस्त तो नहीं थे, पर जो भी थे उसकी तरह नौकरी पर परदेश चले गए। एक दो जो थे गांव में रहते थे। याद भी क्या आती उनके, एक साथ एक ही साल तो स्कूल गया था। उसके बाद तो पापा आ गए थे और शहर चला गया था। हाँ, स्कूल जाते समय भूपी के साथ हुई उसकी लड़ाई को वो आज तक नहीं भूला था। उसे याद था जब भूपी का दोस्त उसकी मदद के लिए आया था तो देखा नहीं था राधा राधा से कैसे भिड़ गई थी उससे। पूछ लिया था दोस्तों से भूपी के बारे में।
मिला नहीं भूपी क्या? दुकान जो कर रहा है उसी की दुकान के पास तो उतरे होंगे बस से, उसका दोस्त कहने लगा। किशन कहने लगा, उतरे तो वहीं थे, पर शायद पहचान नहीं पाया उसे, ना ही उसने मुझे पहचाना, वरना बात तो हो जाती। खूब देर तक दोनों दोस्त बातें करते रहे। शाम को किशन गांव के खेतों की तरफ टहलने चला गया। मिल गया बाजार से आते हुए भूपी। अंदाजा लगा लिया कि यही भूपी होगा। पास आते ही किशन बोल पड़ा, आप भूपी हो ना? भूपी बोला, जी हाँ मैं भूपी हूँ, और आप किशन हो ना? चार दिन पहले बस से उतरकर मेरी दुकान में बैठे थे, आप पहचान नहीं पाए थे हम, बाद में पता लगा आप गांव आ रहे हैं। समझ गया था बचपन वाले किशन जी ही थे। देखो तो पंद्रह साल से ऊपर हो गए हैं, आप लोगों का आना नहीं हुआ। मैं तो मिलने की सोच ही रहा था, पर दुकान से आते समय देर हो जाती है। चलो अब किसी दिन बैठकर खूब बातें करेंगे। और बातें करते करते भूपी और किशन घर की तरफ चल पड़े थे। दोनों रास्ते में खूब बातें करते जा रहे थे। किशन को गांव में आए हुए पांच दिन हो गए थे। चाहते हुए भी किशन राधा से नहीं मिल पा रहा था। जब दूर रहता था क्या कुछ नहीं सोचता था, पत्नी सत्तो क्या सोचेगी, बस यही अपराध बोध आड़े आ रहा था। कितना अच्छा लगता है जब बच्चे और सत्तो राधा के स्वभाव की बातें करते हैं। किशन सोचता, मैंने उसको इस हाल में लाकर खड़ा किया है, फिर भी उसका लगाव बच्चों और सत्तो के लिए देखकर उसे अंदर तक झकझोर देता। आज तो उसके बारे में जानने के लिए यही सोचकर किशन बाजार चला गया और शाम को आते समय भूपी से राधा और गांव की बातें कर लेगा। भूपी और किशन दोनों बाजार में जो बातें करते करते चले आ रहे थे। बातें यहीं गांव के हम उम्र साथियों की। किशन का तो मन राधा के बारे में जानने का था, पर अपने आप उसकी बात शुरू नहीं करना चाहता था। सोच रहा था पता नहीं भूपी क्या सोचेगा। बहुत याद आती थी बचपन की बातें उसे। उस दिन वाली बात तो वह भूला ही नहीं था जब स्कूल जाते समय भूपी के साथ झगड़ा हो गया था। किशन ने इसी उम्मीद से बचपन की बात छेड़ दी, शायद भूपी राधा की बात शुरू कर दे। तब भूपी कहने लगा, कैसे भूल जाता, राधा दीदी जो बीच में आ गई थी तुम्हारी मदद के लिए, उसकी पत्थर की मार का निशान अभी तक बचपन की याद दिलाता रहता है। भूपी ने बचपन की याद ताज़ा कर दी थी। भूपी के मुंह से राधा का जिक्र सुनकर किशन को उम्मीद जग गई, पर काफ़ी देर तक जब भूपी और दूसरी बातें करता रहा तो किशन कुछ मायूस हो गया। उसका दिल तो कर रहा था कि राधा के बारे में खुद ही पूछ ले, राधा के बारे में पर संकोच करता रहा।
किशन देख भूपी कहने लगा, किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो बताना। वैसे राधा का घर तो पास में ही है, वही सारा प्रबंध कर रही होगी। देखा अपना आंगन, लगा आपको तुम्हारा घर इतने सालों से बंद रहा होगा। राधा मजाल क्या जरा भी घास उगने दे। बेचारी के साथ अच्छा नहीं हुआ किशन। जब तक चाचा जी थे रिश्ते वाले आ जाते थे, उनके जाने के बाद तो कोई बात करने वाला नहीं रहा। एक दो रिश्ते आए भी थे पर नाम के ही रिश्ते थे। चाची के जाने के बाद तो बेचारी अकेली रह गई। उसका स्वभाव देखकर लोग उसको खेती करने में मदद कर देते। उसे जैसे भी बन पड़ता लोगों की मदद करती रहती है, मुश्किल से गुजारा कर पाती है। मैंने भी कोशिश की किसी सरकारी योजना में उसका नाम डलवा कर इसे कुछ मदद मिल जाए, पर सरकारी मदद तो वृद्धों और विधवाओं को मिलती है। मैंने दीदी को कई बार बोला भी है कि जब ज़रूरत हो तो मुझे बोल दे, पर कहाँ मानती है। अभी तो हाथ पाँव चल रहे हैं, कहती है मेहनत कर लेती हूँ, बाद में क्या होगा भगवान जाने। कहते कहते भूपी चुप हो गया। किशन से नहीं सुना जा रहा था यह सब। कुछ कहना तो चाहता था पर ना जाने क्यों कहते कहते रुक जाता। बातों में पता नहीं कब घर आ गया। भूपी भी मिल गया किशन के बच्चों और सत्तों से, और उनसे मिलने आने को कहकर अपने घर की ओर चला गया। आज बच्चे राधा के आंगन में खेल रहे थे। राधा अंदर कमरे में काम कर रही थी। पड़ गई तभी मुन्नी की नज़र अपने पापा पर। आवाज़ लगाकर उसने अपने पापा किशन को बुलाया। किशन भी पहुंच गया उनके पास और मुन्नी कहने लगी, पापा देखो हम क्या खेल रहे हैं। आंटी बोल रही थी गांव में छोटे बच्चे यही खेल खेलते हैं। ये हमारा घर है, ये मम्मी पापा और ये बच्चे। मिट्टी के घर और पुतलों की ओर इशारा करते हुए मुन्नी बोल रही थी। घर तो कल तो हम आंटी के साथ दूल्हा दुल्हन का खेल खेल रहे थे पापा, आप भी खेलते होंगे ना जब आप छोटे रहे होंगे। कुछ देर रुककर मुन्नी फिर बोली। बाहर बात करने की आवाज़ को सुनकर राधा जो खाना बना रही थी आ गई दरवाजे पर। देख लिया उसने मुन्नी ने जो हाथ पकड़ कर ले आई बाहर आंगन में और कहने लगी, पापा ये हमारी आंटी हैं, आप लोग तो बात ही नहीं करते, मम्मी और आंटी तो थकती ही नहीं है बातें करते करते। करो ना पापा आप आंटी के साथ बात। थोड़ी देर चुप रहे। आखिर में राधा ने चुप्पी तोड़ी और बोली, बहुत साल बाद आए हो आप लोग, बच्चे भी पहली बार आए हैं। इनको देखकर तो लगता ही नहीं कि मुझसे पहली बार मिले हैं। इनकी मम्मी भी बस इनकी तरह है। देखो कुछ काम हो तो बता देना। हाँ जल्दी जाना मत, जब तक बच्चों की छुट्टी है इन्हें यहीं रहने देना, यहाँ इनका दिल लग गया है।
किशन बोला, राधा तू क्या सोच रही है? मैं नहीं समझता तेरे दिल में क्या चल रहा है। ठीक कहा तुमने, बच्चों का दिल लग गया है यहाँ। अरे ये तू ही तो है जो इनका दिल लगा कर रखती है। मुझे नहीं मालूम तेरा कितना लगाव हो गया है इनसे, मेरे से जुड़े हैं ना। मन ही मन में सोचता रहा किशन, पर एक शब्द भी नहीं बोल पाया। राधा किशन के मन को तो पहले ही पढ़ चुकी थी। उसकी हालत के लिए अपने को जिम्मेदार मान रहा था किशन। बोल पड़ी, किशन मैं जानती हूँ तुम क्या सोच रहे हो, जब से आए हो उदास रहते हो, मेरी हालत के लिए अपने आप को जिम्मेदार मान रहे हो। सारे अपनी अपनी किस्मत लिखवा कर लाते हैं किशन, कोई किसी के लिए जिम्मेदार नहीं होता। सच बताऊं, जब तक बच्चों और सत्तो बहन से नहीं मिली थी, सोचती थी तुम कैसे होंगे, याद करती रहती थी। इनको मिलने के बाद तो मैं कितनी खुश हूँ, मैं ही जानती हूँ। तुम अपने को दोष देना बंद करो किशन, इतने सुंदर बच्चों के साथ खुश रहो, तुम्हें खुश देखकर मैं भी खुश रहूँगी। किशन कुछ बोलता तब तक सत्तो भी आ गई और चुप हो गया किशन। माँ से लिपटकर मुन्नी बोल पड़ी, मम्मी पापा और आंटी को तो कभी बात ही नहीं करते, आज तो मैं आंटी को पकड़ कर ले आई, पापा तो अभी भी कुछ नहीं बोल रहे हैं। तो सत्तो कहने लगी, वाह भाई, हम तो पहली बार मिले, हम तो बातें करते नहीं थकते, और आप लोग तो बचपन से एक दूसरे को जानते होंगे, फिर कितनी कुछ बातें होंगी बचपन की, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि कुछ भी याद ना हो। बात करने के लिए उन्हें ही याद कर लो। सत्तो कहने लगी तो किशन मनी मन सोचने लगा, अरे कुछ भी तो नहीं भूले, इसलिए तो हिम्मत नहीं हो रही बात करने की। आज राधा घर पर थी। पुराने बक्सों को खोल खोल कर उसमें रखा सामान बाहर निकाल कर पूरे फर्श पर फैला दिया था। तभी सत्तो आ गई और पूछ लिया, अरे राधा ये सामान फैलाने का कारण क्या है? राधा को जवाब देती, कपड़ों से आती सीलन की गंध ने सब बयान कर दिया। सत्तो बोली, अच्छा तो आज कपड़ों को धूप लगाने का विचार है आपका, ये तो गीले से लग रहे हैं, सत्तो ने कहा। तो राधा कहने लगी, देखो ना बरसात की मेहरबानी, कहकर चुप हो गई राधा। सत्तो ने छत की तरफ देखा, कहीं जगह जगह से छोटे छोटे सुराखों से सूरज की रोशनी एक लंबी सी लकीर खींचकर अंदर आ रही थी। तो सत्तो कहने लगी, दीदी छत तो मरम्मत मांग रही है, अगली बरसात से पहले करवानी पड़ेगी। वह आगे कुछ बोलती, किसी महिला की आवाज़ जो राधा को बाहर आने को कह रही थी चौंका दिया।
राधा भी बिना देर किए बाहर चली गई। उस औरत की बात सुनकर तुरंत तुरंत अंदर आकर जल्दी वापस आने को कहकर उस औरत के साथ चली गई। सत्तो अब घर पर अकेली रह गई। उसकी नज़र आसपास बिखरे सामान और कपड़ों पर थी। कपड़ों के बीच एक कागज का लिफाफा नजर आ गया। जिज्ञासा से सत्तो ने वह उठा लिया। पोस्ट ऑफिस का पंद्रह पैसे का बिना पता लिखा लिफाफा था। लिफाफे को देखकर लगता था ना जाने कितनी बार उसे खोला और बंद किया गया हो। खोलने से नहीं रोक पाई सत्तो और पढ़ना शुरू किया। लिखा था, किशन का नाम देखते ही सत्तो चौंक गई। एक बार तो चिट्ठी आगे पढ़ने का मन नहीं किया, पर पता नहीं क्यों पढ़ने का मन बना लिया। किशन, लिखा था, ईश्वर से तुम्हारी कुशलता के लिए प्रार्थी हूँ। तुमने मुझे मिलने के लिए बुलाया था। कितनी खुश हुई थी मैं। मैंने तो माँ को बहुत दिनों बाद खुश होते देखा था। हम तो सुबह से ही तुमसे मिलने निकल गए थे। पूरा दिन तुम्हारा इंतजार करते रहे। तुम्हारे इंतजार में तो हम भूल ही गए कि हमें सुबह से बैठा देखकर लोग क्या सोच रहे होंगे। जब तुम नहीं आए तो माँ को बहुत बुरा लगा। उसकी बाकी बची कुची उम्मीद भी जाती रही। हमें भी आखिरी बस से घर वापस आना पड़ा। उस दिन के बाद तो माँ टूट ही गई। दुख तो मुझे भी बहुत होता था किशन, पर उसकी हालत देखकर जाहिर नहीं करती थी। उसे कुछ ना कहकर समझा देती थी। चिट्ठी कहाँ भेजती पता भी तो नहीं लिखा था। फिर तुमने फिर सोचा किसी से कहलवा कर चाची से मांग लूंगी, पर हिम्मत नहीं जुटा पाई। मुझे चाची के संदेश से पता लग चुका था कि उन्होंने तुम्हारे लिए लड़की देख ली है और जल्दी शादी भी कर देंगी। जब भी तुम्हारी शादी होगी वे एक बार पूरे परिवार सहित गांव आएंगे। अपनी बहू को लेकर गांव जरूर आना। मैं आप लोगों का इंतजार करूंगी। राधा। सत्तो ने चिट्ठी की तारीख देखी। तारीख उसकी शादी से एक साल पहले की थी। तब दूर दूर तक उसकी और किशन की शादी की बात भी नहीं हुई थी। उसे समझने में देर नहीं लगी। जल्दी से चिट्ठी लिफाफे में रखकर कपड़ों के बीच में रख दी। अब राधा भी आ चुकी थी। राधा ने पहुंचते ही सत्तो को गांव की उस औरत की परेशानी वाली बात बता दी। सुनकर सत्तो को यकीन नहीं हो रहा था, कोई इंसान इतनी परेशानी में रहकर दूसरों की मदद के लिए इस तरह से दौड़ा दौड़ा कैसे जा सकता है। अब जब अब तक जो जगह उसके व्यवहार ने उसके दिल में बनाई थी, उसकी बात सुनकर और उसकी चिट्ठी पढ़कर जो सत्तो का मन उसके पांव छूने को कर रहा था। सत्तो कहने लगी, बहन हम पहली बार मिले हैं, अगर ये वाली साड़ी तुम रख लोगी तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। उसे लाल रंग की नई साड़ी, शायद जिसकी तरह तह भी नहीं खुली थी, उसकी ओर बढ़ाते हुए बोल पड़ी।
सत्तो की हालत देखते ही बनती थी। एक भिखारिन की तरह साड़ी के लिए ना ही उसने अपने हाथ रोक पाई और ना ही अपने आंसू। साड़ी को पकड़ते ही राधा के सत्तो ने पाँव छूने की इच्छा भी पूरी करनी चाहिए। जैसे ही उसके पाँव छूने को हुई, राधा ने उसे रोक दिया और राधा उसके गले से लिपट गई। राधा के गले से लगते ही कुछ देर बातें करने के बाद सत्तो अपने घर की ओर चल दी। आज किशन को सह परिवार वापस जाना था। दिल तो किसी का नहीं कर रहा था, पर बच्चों के स्कूल खुल गए थे और उनकी छुट्टी भी खत्म हो रही थी। राधा ने भी रात को ही घर की खूब सारी चीजें बांध दी थी उनके साथ सफर के लिए। सुबह होते ही निकल पड़े। राधा भी सर पर सामान उठाए उन्हें बस तक छोड़ने चल पड़ी। चलते चलते किशन को पुराने दिन याद आ रहे थे। कितनी दूर तक राधा और चाची उनको छोड़ने आते थे। राधा से बातें करते करते पता नहीं चला कि कब रास्ता कट गया। दोनों कैसे सोचते थे कि कितना अच्छा होता रास्ता और लंबा हो जाता, उन्हें और बातें करने का मौका मिल जाता। बिछड़ते समय दोनों की आंखें नम होती। अब तो सड़क गांव के पास से गुजरती थी। आज पूरे रास्ते शायद ही राधा ने किशन की तरफ देखा हो। यही हाल किशन का भी था। पता नहीं क्या सोचकर अनजान सा बना रहते थे। अब तो बाजार भी आ गया था। राधा ने बच्चों का ख्याल रखने को कहकर बच्चों को सीने से लगा लिया। बच्चे जो थे उसे छोड़ ही नहीं रहे थे। छुटकी तो रो रो कर साथ चलने की जिद करने लगी। मुश्किल से चुप कराया उसको। देखते ही देखते बस भी आ गई। राधा ने पकड़ा दिए बच्चों को पैसे और बस में बैठते बैठते किशन बोल ही पड़ा, कुछ भी जरूरत हो तो जरूर बताना राधा। सत्तो कहने लगी, जरूरत तो होगी ही ना, कौन सी दीदी की नौकरी है। कहते कहते सत्तो ने अपने हाथ में रखे पैसे पकड़ा दिए राधा को। राधा उनकी जिद के आगे मना नहीं कर सकी। अब तो बस भी चल पड़ी। राधा भी गांव वापस चल पड़ी। किशन को शहर पहुंचे काफी दिन हो गए थे। कोई दिन ऐसा नहीं होता जब सत्तो और बच्चों ने राधा को याद ना किया हो। जब कभी भी राधा की बात होती, किशन का ध्यान से बच्चों की बातें सुनने में चला जाता, पर शायद ही कभी उसने राधा का जिक्र किया हो। सत्तो उसके मनोभावों को समझती थी, इसलिए उससे राधा का जिक्र नहीं करती थी कि किशन को दुख ना हो। आज छुट्टी का दिन था। किशन और सत्तो अपने लॉन में बैठे बातें कर रहे थे। सत्तो ने छेड़ दिया गांव का किस्सा। बात करते करते बात गांव के जीर्ण हो रहे अपने मकान पर आकर रुक गई। सत्तो कहने लगी, लगता है हमें अपने गांव वाले मकान की मरम्मत करनी होगी। अब तो बच्चे भी छुट्टियों में गांव जाने की जिद करेंगे।
रोहित कल ही बोल रहा था, मम्मी कितना अच्छा होता अगर इस साल उनकी परीक्षाएं जल्दी हो जाती और उन्हें गांव जल्दी जाने को मिल जाता। और मुन्नी तो पूछो ही मत, उसकी तो जान ही राधा दीदी में अटकी रहती है। अगर तुम और बच्चे यही चाहते हो जो किशन कहने लगा तो ठीक है, इन छुट्टियों में मकान की मरम्मत करवा देते हैं। सत्तो बोली, तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे तुम्हें गांव जाने में कोई दिलचस्पी ही नहीं है। अगर तुम्हें ठीक नहीं लग रहा है तो रहने दे, वैसे भी साल में दस पंद्रह दिनों के लिए जाएंगे, वो भी तब तक जब तक बच्चे बड़े नहीं होते। इसके बाद पता नहीं उन्हें भी फुर्सत मिले या ना मिले। जानबूझकर सत्तो ने ऐसा कहा। किशन को भी खूब पता था कि राधा का मकान शायद ही एक और बरसात झेल पाए। मन तो उसका बहुत था कि राधा की मदद कर दे, पर यह सोचकर डर जाता कहीं उनकी गृहस्थी में भूचाल ना आ जाए, और राधा की खुददारी भी वह जानता था। सत्तो किशन के मन की बात खूब अच्छे से जानती थी, पर शायद किशन को आभास भी नहीं था। सत्तो उससे भी पहले राधा की टूटी हुई छत से सूरज की रोशनी की लकीरें अंदर कमरे में आते हुए देख चुकी है। बच्चों की परीक्षाएं भी हो गईं, अच्छे नंबरों से पास भी हो गए। गांव जाने की तैयारी तो पहले से ही हो रखी थी, बस इंतजार था तो बच्चों की छुट्टियों का। गांव जाने के नाम पर सारे खुश थे, कोई खुशी जाहिर कर रहा था तो कोई मन ही मन में खुश था। मुन्नी तो मम्मी से राधा आंटी के लिए ना जाने क्या क्या खरीदवा लिया था। पहुंच गए परिवार गांव। भूपी की दुकान में ही उतरे। कुछ घंटे बाद सारे गांव में थे। बच्चे अपने घर पर बाद में पहुंचे, पहले राधा आंटी के घर पर धावा बोल दिया। राधा को भी उन्हीं का इंतजार था। लगा लिया बच्चों को गले से। राधा बच्चों के साथ पहुंच गई सत्तो के पास। सत्तो ने पांव छुए और गले लग गई। किशन वहीं चुपचाप खड़ा देखता रहा। हाँ, इस बार तो राधा के हाल समाचार भी किशन ने पूछ लिए थे। राधा ने खाने की तैयारी पहले ही कर रखी थी। कुछ देर बाद सबने खाना खाया और हो गया बातों का सिलसिला जारी। किशन ने तय योजना के अनुसार भूपी की मदद लेकर घर की मरम्मत का काम शुरू करवा दिया। पूरे एक महीने को होने को था, पता ही नहीं लगा समय कैसे निकल गया। आज सत्तो और राधा दोनों राधा के घर पर बैठी बातें कर रही थी। बातों बातों में घर की बात आ गई। सत्तो बोल पड़ी, दीदी मुझे लगता है आपका घर भी मरम्मत मांग रहा है। लगता है थोड़ी सी ज़्यादा बरसात हुई तो छत नीचे आ जाएगी। राधा बिना कुछ कहे सत्तो की बात सुनती रही। सत्तो के बार बार कहने पर आखिर में राधा बोल पड़ी, एक जान का क्या है, एक कोने में दुबकी रहूंगी, थोड़ी बहुत मरम्मत करवा लूंगी, जब तक चल रहा है चला लूंगी। रात में किशन और सत्तो राधा के मकान के बारे में सोचते रहे। दोनों की सोच एक ही दिशा में चल रही थी। उनके शहर जाने से पहले राधा उनके घर में रहने को आ जाए, पर एक दूसरे को जाहिर नहीं करना चाहते थे। उन्हें यह भी पता था राधा को अगर उनके मकान में रहने को कहेंगे तो मानने वाली नहीं है, इसलिए उन्होंने फिलहाल चुप रहना ठीक समझा। आज उन्हें शहर के लिए निकलना था। सुबह ही आ गई थी राधा उनसे मिलने। सत्तो कहने लगी, दीदी घर की मरम्मत तो करवा ली है, पर लगता है घर बंद पड़ा रहेगा तो दो तीन साल में दोबारा मरम्मत करानी पड़ेगी। ऐसा नहीं हो सकता कि तुम यहीं रहना शुरू कर दो, कम से कम जल्दी से दोबारा मरम्मत की नौबत तो नहीं आएगी। सत्तो के जोर देने पर राधा यह कहकर घर की चाबी उसने ले ली, जब तक उसे लगेगा कि उसका घर रहने लायक है वो वहीं रहेगी, और हाँ वे अपने घर की चिंता ना करें। अब सारे बाजार आ चुके थे। भूपी भी वहीं उसकी दुकान में मिल गया। किशन कुछ देर उससे बातें करता रहा। किशन चाहते हुए भी भूपी से कुछ नहीं बोल पाया, पर सत्तो ने भूपी को अलग बुलाकर उससे बोली, देवर जी आपको तो पता है राधा दीदी का अपने मकान में रहना खतरे से खाली नहीं है। आप कोशिश करना राधा दीदी हमारे मकान में रहने लगे। बातें करते करते बस भी आ गई और थोड़ी देर रुककर चल पड़ी। राधा सभी से मिलकर अपने गांव की ओर चल पड़ी। पूरा साल बीत गया, बरसात आकर चली गई। राधा वहीं अपने मकान में डटी रही। न जाने कितनी बार भीगी होगी। भूपी भाई ने उसे किशन का मकान खोलकर उसमें रहने को कहा, पर वह बात टालती रही। इसकी खबर किशन और सत्तो को लग चुकी थी। इस बार किशन को जरूरी काम आ गया, नहीं तो नहीं जा सका था गांव, इसलिए सत्तो रोहित और मुन्नी को लेकर गांव पहुंच गई। राधा ने घर पहले से ही खोल रखा था। घर को देखकर लग नहीं रहा था कि यहाँ कोई रहता नहीं होगा। बच्चों को दिख गई राधा, लिपट गई उससे और पकड़ कर ले गए उसी के घर पर। आंटी देखो तो आपका घर तो पहले से भी ज़्यादा खराब हो गया, मुन्नी कहने लगी। कैसे रहती हो आंटी आप यहाँ? आप हमारे घर में क्यों नहीं रह लेते? बंद ही तो रहता है। मम्मी पापा को कहते हुए मैंने सुना था, कह रहे थे आप वहाँ रह लोगी तो अच्छा लगेगा। और आते समय पापा तो मम्मी को कह रहे थे बंद घर जल्दी टूट जाता है। पता है आंटी मम्मी ने पापा से क्या कहा, तुम भी यही चाहते हो ना कि दीदी हमारे घर पर आकर रहे। मम्मी की बात सुनकर पापा के चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई थी, पर पापा बोले कुछ नहीं आंटी, इस बार तो आपका सामान हम उस घर में रख कर ही जाएंगे। रोहित और मुन्नी, जिसे राधा ने शायद ही कभी बोलते हुए देखा, बोल पड़ा था आज रोहित भी बहुत बकर बकर कर रहा था।
राधा रोहित की बात को ध्यान से सुनती रही। कहने लगी, ठीक है रोहित, जैसा तुम कहोगे मैं कर लूँगी। अब तो रोहित को लेकर पहुंच गई थी सत्तो के पास राधा। रात भी गहराने लगी। खाना खाने के बाद फिर शुरू हो गया बातों का सिलसिला। राधा का दिल भी किशन के बारे में जानने को हो रहा था, तो सत्तो ने भी कर दी उसके दिल की बात पूरी। काफ़ी देर तक किशन की बातें करती रही। राधा भी हाँ हूँ करती रही। रोहित और मुन्नी तो दिन भर राधा आंटी को घेरे रहते। मुन्नी तो राधा के साथ खेतों में चली जाती थी, वहीं बच्चों के साथ खेलने में शामिल हो जाती। आज रात को तो बच्चों ने राधा आंटी को अपने घर में रोक ही लिया। बातें जो ख़त्म नहीं हो रही थी। बच्चे कहने लगे, आंटी आज तो मज़ा आ गया खेलने में। यहाँ गांव में बच्चे कैसे कैसे खेल खेलते हैं, शहर में तो बच्चों को कोई अकेले बाहर निकलने ही नहीं देता। फिर वहाँ कहाँ खेत और जंगल हैं, मैं तो कल भी खेतों में खेलने जाऊंगी। राधा कहने लगी, मुन्नी कौन सा खेल है जो तुम्हें इतना भा गया है? सत्तो पूछने लगी, बता मुन्नी मुझे भी। तो सत्तो से कहने लगी रा मुन्नी, मम्मी गुड़िया गुड्डी की शादी वाला खेल, मुझे तो बच्चों ने गुड़िया ही पकड़ा दी, फिर जो वो बोलते रहते मैं करती रहती। देख भाई कल तू भी चलना रोहित, मज़ा आएगा। हाँ आंटी आप भी तो खेलते रहे होंगे ना बचपन में, हमें अच्छे से बताओ। मुन्नी बोल पड़ी। रोहित भी अब कहाँ पीछे रहने वाला था, बोला, राधा आंटी हमें सिखा देंगी। राधा बन गई बच्चों के साथ बच्ची, कहानी सुनाने लगी। मुन्नी को गुड्डे गुड्डी वाली खेल की कहानी सुननी थी, जिद पकड़ ली थी। हार कर राधा ने कहानी शुरू कर दी। देर नहीं लगी बचपन में पहुंचने में। सुनाते सुनाते राधा की आंखें नम हो गईं और मुन्नी और रोहित कहने लगे, आंटी बारातियों को दुल्हन का मजाक नहीं बनाना चाहिए था, पर दुल्हन वालों ने भी तो दूल्हे की मजाक बनाई थी। बात तो ख़त्म हो गई, फिर बारात बिना दुल्हन के क्यों लौटी और फिर कभी हुई उनकी शादी? ना जाने कितने सवाल पूछ लिए रोहित ने। राधा कहने लगी, पता नहीं आगे क्या हुआ। कहते कहते राधा का गला भर आया। सत्तो को समझने में देर नहीं लगी। उसने भी बच्चों से कहानी पूरे होने की बात कह दी। कब और कैसे पूरा महीना बीत गया पता नहीं चला। कल सभी को फिर शहर वापस जाना था। सत्तो कहने लगी, दीदी मेरी तो आपसे प्रार्थना है, हम ना सही मुन्नी और रोहित को अपना समझकर इस घर में रहने आ जाओ। हमारे मकान में रहकर आप हम पर एहसान ही करोगी, वरना दो चार साल में इसकी हालत क्या होगी आप भी जानती हैं। तो वह कहने लगी, राधा ठीक है, मैं आपकी बात मान लेती हूँ, पर आप लोग वादा करो हर साल आप गांव आओगे। बच्चे कहने लगे, आंटी हम तो बिना कहे दौड़कर यहाँ आ जाएंगे, मेरा तो मन कर रहा है यहीं आसपास यहीं गांव में रहकर पढ़ाई करूं।
तो राधा कहने लगी रोहित की बात सुनकर, ना जाने कहाँ खो गई। राधा आ गई उनके मकान में रहने। पूरी रात बातों में निकल गई। सुबह सारे शहर के लिए निकल गए। राधा भी उन्हें जल्दी गांव आने को कहकर वापस गांव के लिए चल पड़ी। एक ऊंची सी पहाड़ी पर रुककर उनकी बस जो धूल उड़ाती आंखों से ओझल हो रही थी, राधा उनको शहर जाता हुआ देख रही थी। और जब तक वो उनकी आंखों से ओझल नहीं हो गए तब तक राधा उन्हें देखती रही और जब वो उन्हें दिखाई देना बंद हो गए तो राधा भी वापस अपने गांव की ओर चल पड़ी। समय पंख लगाकर उड़ रहा था। कोई साल ऐसा नहीं रहा होगा जब सत्तो बच्चों के साथ गांव नहीं आई हो। हाँ, किशन व्यवस्था के कारण हर साल तो नहीं जा पाता था। अचानक ही सत्तो की तबीयत बिगड़ने लगी। भूख न लगना, थकान, कमजोरी, ब्लड प्रेशर की शिकायत होने लगी। डॉक्टर ने किडनी से संबंधित टेस्ट करवाने को कहा। बिना देरी किए सारे टेस्ट करवा दिए। रिपोर्ट भी आ गई। जानकर किशन टूट ही गया। सत्तो उसे दिलासा देती कि वो जल्दी ठीक हो जाएगी। लाख इलाज के बाद भी सत्तो की तबीयत सुधरने का नाम नहीं ले रही थी। उसकी दोनों किडनियों ने अब काम करना बंद कर दिया था। डॉक्टर ने किडनी ट्रांसप्लांट की सलाह दी। किशन और उसके दूसरे मित्रों ने अपनी किडनी देने की पेशकश कर दी, पर कुछ ना कुछ आड़े आ गया। खबर यह गांव में राधा तक भी पहुंच गई। जब राधा से नहीं रहा गया तो उससे रोहित को जल्दी से गांव भेजने का संदेशा भिजवाया। उसकी खबर सत्तो तक भी पहुंच गई। सत्तो कहने लगी, किशन, दीदी ने जल्दी गांव आने को कहा है, जरूर कुछ बात है, वरना दीदी ऐसे कभी नहीं कहती। हॉस्पिटल के बेड पर लेटे लेटे सत्तो किशन से कह रही थी। किशन कहने लगा, तुम चिंता मत करो, बस अपना ध्यान रखो। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कोई डोनर मिल जाए और तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, फिर देख लेंगे क्या करना है। सत्तो कहने लगी, किशन जी देखो, हम तो यहाँ एक दूसरे के सहारे के लिए इतने हैं, राधा दीदी तो वहाँ अकेली है, कुछ तो परेशानी होगी जो उन्होंने गांव आने को कहा है, वरना इतने साल हो गए कभी नहीं कहा उन्होंने ऐसा। पिछले साल कितनी बीमार हुई थी तब भी उन्होंने हमें नहीं बताया। मैं तो कहूँगी किशन जी कि रोहित को गांव भेज दो और अगर उन्हें कोई परेशानी होगी तो रोहित उन्हें अपने साथ लेकर आ जाएगा। सत्तो ने इस बात पर थोड़ा जोर देकर कहा तो किशन की आंखों में राधा की तस्वीर उभर आई और वह भगवान से प्रार्थना करने लगा कि हे भगवान, राधा के साथ सब ठीक हो। रोहित को गांव भेज दिया गया।
दूसरे ही दिन रोहित गांव पहुंच गया और राधा का हाल चाल पूछ लिए। राधा ने भी रोहित से उसकी माँ के बारे में पूछा, लेकिन रोहित ने ज़्यादा कुछ नहीं बताया क्योंकि रोहित की माँ सत्तो ने मना जो किया था। राधा बोल पड़ी, वाह रोहित बेटा वाह, सत्तो बीमार है और मुझे बताने को भी मना किया है, यही ना कि मैं दुखी ना हो जाऊं इसलिए। वैसे तो तुम मुझे अपना ही हिस्सा समझते हो, पर दुखी इस घड़ी में पराया क्यों बना दिया बेटा। रोहित भी राधा आंटी की बात चुपचाप सुनता रहा। अगले दिन राधा रोहित के साथ शहर आ गई। शहर पहुंचते ही उसने रोहित को सीधे सत्तो के पास हॉस्पिटल चलने को कहा। अब राधा सत्तो के पास हॉस्पिटल पहुंच गई और सत्तो के सिर को सहलाते हुए बोल पड़ी, वाह सत्तो वाह, बड़ी बहन भी कहती हो और मुझसे बातें भी छुपाती हो, ऐसे करती हैं कहीं छोटी बहन। कुछ देर बाद राधा सत्तो से मिलकर बाहर आ गई। किशन वहीं बाहर खड़ा था। किशन ने पूछ लिया राधा से, राधा सब ठीक है ना? राधा बोली, क्या ठीक है, सत्तो बीमार पड़ी है, तुमने तो इतनी भी जरूरत नहीं समझी कि सत्तो की खबर मुझे दे देते। अरे वैसे तो बिना जताई सब कह जाते हो कि मैं भी तुम लोगों का ही हिस्सा हूँ, पर यहाँ तो मुझे तुम लोगों ने भुला दिया। किशन, मुझे तो ज़्यादा तो पता नहीं, पर मुझे खबर लग गई थी कि सत्तो की दोनों किडनी खराब हो चुकी हैं और उसको जिंदा रखने के लिए उसकी कम से कम एक किडनी तो बदलनी होगी। आप लोगों ने काफ़ी कोशिश की पर आप लोग उसे किडनी नहीं दे पाए। अब बिना देर किए मुझे कहो मैंने क्या करना है। भगवान ने राधा की सुन ली, सब ठीक ठाक रहा। जल्दी ही किडनी का ट्रांसप्लांट होना था। सारी औपचारिकताएं पूरी कर ली। राधा को दाखिल कर दिया और इंतजार होने लगा ऑपरेशन का। सत्तो कहने लगी, किशन मुझे आप एक वचन दो कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो आप राधा दीदी का ख्याल रखोगे। हमारे बच्चे भी दीदी को उतना ही चाहते हैं जितना मुझे, उसे किसी बात की कमी मत होने देना। किशन चुपचाप सत्तो की बातें सुनता रहा। ऑपरेशन सफल हो गया था। कुछ दिनों बाद दोनों की हॉस्पिटल से छुट्टी भी हो गई। राधा को भी शहर में रोकने की लाख कोशिश की गई, पर वह कुछ दिन स्वास्थ्य लाभ के बाद गांव को चल दी। और तीन साल बाद राधा का स्वास्थ्य धीरे धीरे गिरने लगा। जब भी सत्तो और किशन गांव आते, उनकी कोशिश रहती कि वो राधा के गिरते स्वास्थ्य का पता न लगे। राधा उनसे बहुत छुपाती क्योंकि वह उन्हें परेशान नहीं करना चाहती थी।
पर कब तक छुपाती? इन छुट्टियों में तो राधा से चला तक नहीं जा रहा था। नहीं मानी सत्तो, इलाज के लिए अपने साथ शहर ले आई राधा को। हॉस्पिटल में दाखिल करवा कर सारी जांचें करवाई। डॉक्टर ने मरीज के खान पान और एक किडनी वाले मरीज के लिए अपनाने वाली हिदायती दे दी। इलाज से राधा की तबीयत में सुधार होने लगा। कुछ दिन बाद राधा ने गांव वापस जाने की बात कह दी। किशन और सत्तो को पता था राधा गांव में अपनी देखभाल नहीं कर पाएगी। उन्होंने राधा को वहीं उनके पास रुकने को कहा, पर राधा नहीं मानी। यह कहकर राधा को गांव भेजने को सत्तो और किशन तैयार हो गए। अगर उसे कोई परेशानी हुई तो वह उनके पास आ जाएगी। आज राधा छुट जो छुटकी थी और रोहित के साथ बातों में खोई हुई थी। रोहित और छुटकी को उसे आंटी कहना अच्छा नहीं लगता था। कई दिनों से सोच रही थी, पर आज तो राधा बोल ही पड़ी। बोली, देखो रोहित और छुटकी, तुम भी, तुम मुझे ना बड़ी माँ कहकर नहीं बुला सकते? तो वो बोले, आप मम्मी की तरह ही तो हमें प्यार करती हो आंटी, अब तो हम आपको बड़ी माँ कहकर ही बुलाएंगे। रोहित ने भी कह दिया। दो दिन बाद राधा रोहित के साथ गांव के लिए चल पड़ी और धीरे धीरे पाँच साल का समय बीत गया। गांव में राधा का स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता था, पर उसने इसका एहसास कभी किशन और सत्तो को नहीं होने दिया। अचानक एक दिन किशन को राधा की तबीयत बिगड़ने की खबर मिल गई और किशन बिना देरी किए सत्तो को लेकर गांव के लिए चल पड़े। गांव पहुंच गए। राधा की हालत देखकर सत्तो अपने आंसू नहीं रोक पाई और लिपट गई राधा से। राधा में बोलने की भी ताकत नहीं रही थी। इशारों में सत्तो को राधा ने रोने को मना करने लगी और पूछ लिया रोहित और छोटी के बारे में। किशन की तरफ देखकर उसे भी दुखी ना होने को कहा और कोशिश करके लड़खड़ाती जुबान में बोल ही पड़ी, सत्तो मेरे प्राण तुम्हारे इंतजार में अटके हुए हैं, अब मैं चैन से मर सकूंगी। सत्तो तू जरूर पहले जन्म में जरूर मेरी सगी बहन रही होगी, तभी तो तुमने मेरी इतनी सेवा की। फिर किशन की ओर देखकर कुछ कहना चाहती थी राधा, पर कह नहीं पाई। सत्तो उसे दिलासा देती रही कि जल्दी उसे हॉस्पिटल ले जाएंगे और वो जल्दी से फिर ठीक हो जाएगी। राधा ने मुश्किल से अपने तकिए के नीचे से चाबी निकाली और पास में रखे संदूक की तरफ इशारा करते हुए चाबी सत्तो की हथेली पर रख दी। यह देखकर सत्तो भावुक हो गई और उसकी आंखों से आंसू निकल आए।
अब राधा का हाथ सत्तो के हाथ से कब छिटक गया कुछ पता नहीं चला। और राधा के निधन की खबर सुनकर गांव वाले भी इकट्ठा हो गए। किशन के आंसू भी रुके नहीं रुक रहे थे। किशन ने राधा का अंतिम संस्कार विधि विधान से निभाया। आज गांव के लोग भी घर पर ही आए हुए थे। कोई राधा की तारीफ करता तो कोई किशन और सत्तो की। भूपी जो किशन के पास बैठा था बताने लगा कि उसने राधा दीदी को इलाज के लिए तुम्हारे पास पहुंचाने को कहा, पर दीदी नहीं मानी। बोल रही थी अब इलाज से कुछ नहीं होने वाला, बेकार में उन्हें क्यों परेशान करूं। तो किशन कहने लगा, रोने लगा, भूपी ले आता राधा को इलाज के लिए, या हमें भी तो खबर कर देता, क्यों मानी तुमने राधा की बात। और किशन अपने आंसुओं को जो रोक नहीं पा रहा था। किशन ने राधा का जो कार्य रीति रिवाज से निभाया। आज दोनों कमरे में बैठे थे, सत्तो और किशन। कल उन्हें वापस जाना था। सत्तो ने दीदी का बक्सा खोल दिया। बक्से के ऊपर दो चिट्ठियां रखी थी। वे दोनों चिट्ठी निकाल कर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, किशन और सत्तो सदा सुखी रहो, रोहित और छुटकी को प्यार। मुझे लग रहा है अब मैं ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रह पाऊंगी। आप लोगों ने मेरी कितनी सेवा की है मैं ही जानती हूँ। तुम दोनों कितना सोचते थे मेरे बारे में, पर कभी जाहिर नहीं होने देते थे। क्या मैं नहीं जानती थी कि तुमने गांव के मकान की मरम्मत मेरे लिए ही करवाई, वरना तुम्हें इसकी ज़रूरत भी क्या थी। हर साल मेरे लिए गांव आते थे। हाँ, आखिर आखिरी दिनों में मैं अपनी बीमारी की खबर तुम तक नहीं पहुंचा पाई, इसके लिए मुझे माफ़ कर देना। तुम दोनों एक दूसरे का ख्याल रखना, बच्चों का ध्यान रखना। हाँ, मेरी बड़ी इच्छा है रोहित और छुटकी की शादी में शामिल होकर उन्हें आशीर्वाद दूं। और मैंने जो उनके लिए एक गुलबंद और कंगन संदूक में रखे हैं, उन्हें अपने पास रख लेना। और जब रोहित के लिए बहू देखने जाओगे तो वह गुलबंद उसकी होने वाली बहू को पहना देना। यह गुलबंद मेरी दादी का है और मेरे दादाजी ने मेरी माँ को दिया था जब वो मेरे बाबा का रिश्ता करने गए थे। कंगन मेरी नानी की निशानी है, ये मेरी छुटकी को देना कि ये तेरी बड़ी माँ ने तेरे लिए दिए हैं और वो इन्हें अपनी शादी पर ज़रूर पहने। तुम्हारी राधा। चिट्ठी पढ़ते पढ़ते सत्तो फबक फबक कर रो पड़ी। किशन का भी वही हाल था। दो दिन बाद किशन और सत्तो शहर चले गए।
एक महीने से ऊपर हो गया था राधा को इस दुनिया से गए हुए। किशन और सत्तो को एक ही बात परेशान करती थी, अगर दीदी ने उन्हें अपनी बीमारी के बारे में बताया होता तो वो उसे इलाज के लिए अपने साथ ले आते। दीदी आज उनके साथ होती। किशन अभी भी अपने दिल की बातें न जाने क्यों दिल में ही दबाकर बैठा था। सत्तो किशन के मनोभावों को खूब पढ़ चुकी थी। किशन जो अपराध बोध अभी भी दिल में पाले हुए था, उससे किशन को मुक्ति दिलाना चाहती थी। उसे मालूम था कि दीदी की हालत के लिए किशन ही सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है, पर अब कर भी क्या सकते थे। सत्तो कहने लगी, किशन दीदी के साथ जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। बहुत दुख झेले थे राधा दीदी ने। उन्होंने जिंदगी में और अपना बड़प्पन तो देखो उनका, उन्होंने अपना त्याग करने का स्वभाव भी नहीं छोड़ा। इसी उम्मीद में बोल पड़ी कि किशन कुछ बोले। सत्तो ने कहा। किशन था कि सिर्फ हाँ हूँ करता रहा। सत्तो कहने लगी, किशन मेरी समझ में अभी तक नहीं आया, तुम हमेशा चाहते थे कि दीदी के बारे में बात करने से बचते रहे। मैं तो पहले ही दिन समझ गई थी जब तुम दीदी से मिले थे और सोच में पड़ गई थी, क्या तुम एक दूसरे के को जो जानते नहीं होंगे, जो दो शब्द भी उनसे नहीं बोल सकते थे। किशन, सत्तो कहने लगी, मैंने तो दीदी की चिट्ठी जो उन्होंने तुम्हारे लिए लिखी थी तभी पढ़ ली थी जब हम पहली बार गांव गए थे। किशन को सारी बात बताकर उसे जो सत्तो ने चिट्ठी पकड़ा दी। चिट्ठी पढ़ते ही किशन बच्चों की तरह फबक फबक कर रो पड़ा। सत्तो कहने लगी, किशन अब पता लगा राधा दीदी और तुम एक दूसरे को कितना चाहते थे। कितनी बार अपने माथे की चोट पर जो लगी है उसका जिक्र करते थे। पूछने पर कुछ ना कुछ कहकर बात टाल देते थे। बचपन में राधा दीदी की गुड़िया का नाम छुटकी था, तभी तो बेटी का नाम भी वही रखा। मैं नहीं चाहती थी तुम सुनकर कितना खुश हुए थे कि दीदी ने हमारे घर में रहने के लिए हाँ कर दी है। तुम इतने सालों से गांव क्यों नहीं गए वो मैं जानती हूँ। कैसे राजी हो गए मकान की मरम्मत के लिए। पता लग गया था ना दीदी का मकान टूटने वाला है। अच्छा किया तुमने किशन। सच बताऊं, जब दीदी के नाम से तुम्हारे चेहरे पर खुशी देखती थी तो मुझे कितनी खुशी होती थी मैं ही जानती हूँ। क्या सोचते थे मुझे पता लगेगा तो मैं बुरा मान जाऊंगी। किशन तुमने कोई पाप नहीं किया था, पर गलती जरूर की। जब दीदी से मिलने ही गए थे तो मिलकर ही आते। अरे वो तो औरत थी, तुम तो आदमी थे। तुमने तो आसानी से अपनी सुविधा का रास्ता चुन लिया। बेचारी दीदी को तो पहले ही बता दिया था कि तुम्हारी शादी होने वाली है, जबकि दूर दूर तक हमारे रिश्ते की बात भी नहीं हुई थी। चलो अब तो अपराध बोध को अपने दिल से निकाल दो किशन।
किशन कहने लगा, सत्तो, जो भी तुमने कहा सब सच्ची कहा है। मैं राधा की हालत के लिए जिम्मेदार था। मैं बस प्यार को याद करने तक ही समझता रहा। सच में मैं बहुत कायर था सत्तो। किशन के आंसू पहुंचते हुए सत्तो बोल पड़ी, किशन, कब तक अपने आप को दोषी मानते रहोगे? दीदी तुम्हें स्वर्ग से देख रही होगी, कितना दुखी हो रही होगी तुम्हें दुखी देखकर। किशन मनी मन राधा के त्याग के साथ साथ सत्तो के बड़े दिल के बारे में सोचता रहा। दोस्तों, जो राधा तो अपना त्याग करके जो स्वर्ग सिधार गई, अब किशन और सत्तो राधा को याद करते और खुशी से अपना जीवन गुजारने लगे। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।